Assalamualaikum, welcome to my cooking channel cook with Shireen Khazi. आज मैं बना रही हूँ मेथी गोश्त। तो चले इसकी रेसिपी देख लेते हैं। देखिए मैंने अभी इधर एक कुकर रख लिया। कुकर में अभी हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ में कटी हुई प्याज। प्याज को अभी हम अच्छे से पका लेंगे। अभी हम कुकर में डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अभी हम अदरक लहसुन के पेस्ट को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम कुकर में डालेंगे दो चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम कुकर में एक चम्मच नमक डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अभी हम सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे गोश्त। देखिए मैंने इधर हड्डी वाला गोश्त ले लिया है, आप चाहे तो बिना हड्डी के भी डाल सकते हैं। देखिए मैंने गोश्त को डाल दिया है। अभी हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो तीन मिनट के लिए गोश्त को अच्छे से भून लेंगे सारे मसालों के साथ। देखिए मैंने गोश्त को अच्छे से भून लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे दो गिलास पानी और इसको भी अच्छे से मिक्स करके कुकर का ढक्कन लगा के पाँच छः सीटी में अच्छे से पका लेंगे या फिर गोश्त पकने तक अच्छे से पका लें। देखिए छः सीटी के बाद गोश्त अच्छे से पक चुका है। अभी हम इसमें मेथी भाजी को डाल देंगे। अभी हम भाजी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए मैंने भाजी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी हम कुकर का ढक्कन लगा के दो सीटी में पका लेंगे। देखिए दो सीटी के बाद भाजी और गोश्त अच्छे से पक चुके हैं। चलिए अभी हम इसको सर्व कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें गरम मसाला कुछ डाल सकते हैं, लेकिन ज़रूरत तो नहीं है आ, कुछ मसाले डालने की। तो चलिए अभी हम इसको सर्व कर लेंगे। देखिए मैंने इधर सर्व कर लिया मेथी गोश्त को। आप इसको चावल या फिर रोटी के साथ सर्व कर लें। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताएं। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। अल्लाह हाफिज़।